नमस्कार मैं कुसुम आप देख रहे हैं खबर हरपर न्यूज अब चलते हैं आज की कुछ खास खबरों की और बगवान महाविर स्वामी के निर्मार में महोस्व पर जैन समाज ने मनाई दिवाली और बगवान के चड़नों में समर्पित किये गए 21 कुलों के लाडू और चमपाबाग दरमसाला में विसाल कुन बना कर की गई पावर पूर की रचना देश वर में जहां दिवाली मनाई गई वहाँ जैन समाज के दोरा रईवार को बगवान महाविर स्वामी के निर्मार दिवास पर बड़ी भक्तिय वावसे दिवाली मनाई गई कुआलियर असति चमपाबाग दरमसाला में मौनी सृभी बव yetis सागर महाराच के सानित में भगवान मावीर स्वामी के चर्णों में 21 कि Лों के तीन एवब छोटे छोटे लाड़ू को चड़ा कर भगवान मावीर स्वामी को निर्मार लूसецपम मनाए गया जिसमें आयुजक जियन मिलन के सभी सदस्यों के दोरा बगवान की फक्ती करते हुए लाडू सुनुपित किया गया जियन समाच के प्रवक्ता ललीजे ने बताया कि सास्तों के नुसर बगवान मावी सौमी पावपुरी तीरती से मोक्ष गए थे इस सबस्बब जियन समाच के अनेक वक्त पावपुरी जाकर ही बगवान का निर्वार मौसब मनाते हैं लेकिन चातुर मस्कमेटी की दोरा चमपा बाग दरमसाला में ही पावपुरी की रचना की गई जिसमें पंडाल के बीचों बीच एक बिसाल जल कुन बनाए गया ऐसा लग रहा था मानो पावपुरी में ही भगवान के चरणों में लाडू समय बित कर रहे हूँ इस अफसर पर चातुर मस्कमेटी एवं जैन में की डॉक्टर बीरिंद कुमार गंगवाल संजीव जमीरा बनेकासलीवाल योगेज बोरा पंकच बाकलीवाल धरम बरिया आसीज जैन कटपीस पवन जैन विकास गंगवाल राजू जैन चंत पकास चंदर भानू जैन जैन ब्रम्चानी लीना दीदी प्यंका दीदी नीतु नीटीदी ने बागवान के चड़नों में लाड़ू समय पित किया इस अफसर पर मुनी सिरी का पात पचलन सरत बहुरा राजू बहुराना ने किया बागवान की आरती आजय जैन कोले का मंदिर बालों ने उतारी मुनी स्री ने दमसाव को सम्भूदित करते हुए कहा कि आज हम सभी बागवान का मुक्ष के लैंड़क दिवस मना रहे हैं और यह तवी सार्थक होगा जब हम बागवान के गोड़ों को आत्स्परात करने का प्रूसार्थ करेंगे हम बागवान मौवी स्वामी के गोड़ों का बखान तो करते ही हैं लेकिन उन गोड़ों को धारन भी करना होगा तबी तो आत्मे कल्यान का पत पर अगरसर होंगे मुनी सिरीक ने कहा कि इनसान की जैसी मती होती है बैसी उसकी कती होती है यदि हमें जनमरंग के दोर से कुछ छुटकारा पाना है तो बगवान की वक्ती करते हुए आत्म कल्यान करना होगा गौले से हमारी समाता था लली जन भारती की ख़बर इस लागडाउन में भी भरती प्रभावना चबजत दी जहां से रोड़ ठाने के सामने इस थी टायर के गोदा में लगी आग मौके पर पहुची फायर बिगेट की दो गाड़ियां और पठा का या सौट सरकिट से आग लगने की आशनका गोदा में बैटरी का भी होता था कारूबार दर असल आज सूबह जहां सी रोड़ पर एक टायर के गोदा में आग लग गई दमकल अमले ने यहां दो गाड़ी पानी फायर कर आग पर काबू पा लिया कांग्रेस नेता और पूर्ब सांसत रामसेवक सिंग के पुत्र के घर चोरों ने आदी रात को सूने मकान में बदमाशों ने तोड़ा घर का ताला लाखो रुपे की नगदी और गहने लेकर हुए चमपत जहांसी रोड़ पुलिस कर रही है मामले की जाच मादव नगर में रहते हैं धरंबिर सिंग ग्वालिर के जहांसी रोड़ थाना इलाके में कांग्रेस के नेता और पूर्ब सांसत रामसेवक सिंग के पुत्र के घर चोरी की घटना का मामला सामने आया है बताया गया है कि आदी रात को सूने मकान में बदमाशों ने घर का ताला तोड़कर चोरी की घटना को अंजाम दिया चोर यहां से लाकों रुपे की नगदी और गहने लेकर चमपत हो गए घटना की सूशना पर मौके पर पहुची जहांसी रोड़ पुलिस मामली की जाच कर रही है घटना जहांसी रोड़ की मादम नगर की है सामान की डिटेल तो मेरा बेटा रहता है उसको मालूम है पूरा डिटेल उसने दिया है फुलिस वालों को दिया है सब पूरा टिया ही साब को असरेम लेकिन आज रात को जो यह में चोड़ी हो गई ये गटना को करा हूं कितने बिजये लगभब आंधान में कि होगी बाराव ओसे क्वाजे बाध की होगी बारा बगात की बेटे ने क्या बताए कितने इमकारी कर रहे हैं उनसे बात कर रहा है अब बात करने पाया हुए बात करूँ ना पर बताता हूं वो उस वाइब पर नहीं था वो अकेला रहता था उसकी पतनी अपने माय के गई हुई थी जुवाली पर वह अकेला था कई दोस्तों से बिलने चला गया कि अपने घर का काम देखता है कॉलेज का और इसके प्रेटल फॉम का एगरी कल्चर का भी देखता हुई कि यह आज अज शूचना मिली कि मकान नंबर मादोनगर में 146 यह द्रमबीर का मकान है कि यह सुचना की मिले थे कि यह चूरी हो गया है फिर हम लोग सब पूरा फोर से हाँ आए हैं कि अभी यह जांच परतार करने बहुत मालूम पड़ाएगा आप चेक करेंगे कि इसके छोटे भाई रहते हैं इसमें साथ साम को यह कही बाटी में गया थे यह बताने पाएंगे यह सुबह चार बज़े आए हैं उसके बाद में दर्वाज खोल के देगे इसमें पड़ाव कि अताला टूटा है कि कि यह रात की खटना हुए यह बारा के बाद में हो सकत अभी CCTV केमरा अगल बगरम लगी उसमें चेक करवाते हैं गौलेर में राजू राठोवर की हत्या करने के बाद डेर महीने से फरार चल रहे दस हजार के इनामी जीतू पंडित की देर रात एक बस्ती में घेर कर हत्या कर दी गई जीतू पंडित की हत्या संजय नगर में ला और राजू राठोर की पीट पीट कर हत्या कर दी गई और शब को आटोमेट डाल कर डबरा ले जाकर सिंध नदी में फैक दिया था गटना के बाद से ही फरार चल रहे जीतू पंडित को बदमाशों ने संजय नगर में घेर लिया और हत्यारों से जीतू की हत्या कर दी पाई इसके लिए पत्तरों से चेहरे को कुचल दिया गया फिलाल इस मामले में कोई भी प्रत्याक्ष दर्सी मूँ खूलने को तैयार नहीं है जबकि हत्या घनी वस्ती में सबके सामने की गई जनगन्धाना पुलिस ने हत्यारों की तलाश शुरू कर दी है सौंबार को आचारे स्री 108 विराग सागर महराजी के परमशिष्य मेडिटेशन गुरू मुनी स्री 108 विहसं सागर महराजी के ससंका भवे पिच्छिका परिवतन समारों का कारिकरम इटावा के माई मेरिज हों पर संपन हुआ जैन मंदिर पर महिला मंदल के द्वारा बच्चों के नित्य कारिकरम कराए गए सौंबार को आचारि स्री 108 विराग सागर महराजी के परमशिष्य मेडिटेशन गुरू मुनी स्री 108 विहसं सागर महराजी के ससंका भवे पिच्छिका परिवतन समारों का कारिकरम इटावा के माया मेरिज हों पर दुन्दाम से संपन हुआ सभी जैन मंदिरों की महिलाए मंडल के बच्चों द्वारा नित्य कारिकरम भी कराए गए इसके बाद मेडिटेशन गुरू नई पिच्छी की गई उपराद महराजी के मंगल बिहार बार सो मद्दिपरदेश के लिए किया गया इसमें महिलाए और पुर्सों ने कारिकरम और मंगल बिहार बढ़ चड़कर इस्था लिया तू ही दुक्ती है मेरी हरी रोज मैं गर्यू नाम उखोते है बढ़ो हर रोज मैं गर्यू तू मेरी मंजिल तू ही मंजिल का है जरिया जो बढ़े आखोसत मौंग कालिया, जैसे घõ नाम उखे है मेरी रेक्षा स्थुनी रुंदि में जैसे जान दिया रात नाम उखे है मेरी रेक्षा स्थुनी रुंदि में क्यों तेरे दर के सिवा कहीं और ना दूले में क्यों तुम्हाल ना थो प्रप्रू उपर तटा तुम्हे याए मैं जोलता साओ शेहर दूटों जुमाना है जैसे ढाव का दर्श नांके है गूरी दूरी दूरी दूर्डियमे जैसे जान्ट भीर रात नांके है मेरी भी इक सास खुनियमे कि तेरे दर के सिवा के वहर दान लें लुट माम सब्रुपूं को टता तुम्के काना है इतावा थाना चेट के फ्रेंस कालोनी के अंतरगर्स साइन सुईट के पास 11,000 की लाइन से चिपक कर एक मैदूर की मौत हो गई मैदूर की मौत के आसपास के लोगों में संसनी फैल गई इतावा थाना चेट के फ्रेंस कालोनी के अंतरगर्स साइन सुईट के पास 11,000 की लाइन से चिपक कर एक मैदूर की मौत का मामला है मैदूर की मौत के आसपास के लोगों में संसनी फैल गई है जिससे रोज की तरह यह गोविन नाम का ब्यक्ती जिसकी उम्र 35 वर्सी है मैदूर पानी भरने गया था पर क्या मालूम था कि आज उसकी जिन्दिगी का यह आखरी दिन होगा थाना फ्रेंस कालोनी पुलिस और सीयोर सिटी राजी प्रताव मौके पर पहुच कर इस्थिती को समानने में जुटे हैं मौके पर इटावा के पूर्व सांसत प्रेम दास कठेरिया वा सदर सीट के पूर्व विधायक रगुराज सिंग साख के भी मौके पर मौके पर मौजूद हैं अब आप यहां पर आए हैं अब होगी आपसे अगले बुलिटीर में मुलाका तब तक के लिए बने रही है खबर हर्पल न्यूज के साथ